Hello guys, stock market news for earn में आप सभी का स्वागत है। आज है ट्वेंटी सिक्स ऑफ अगस्त, बात करेंगे Dolat Investment और Federal Bank के बारे में। दोस्तों, दोनों ही स्टॉक्स के अंदर आपके पास कमाने की बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। यहाँ मैं आपके साथ सीधी बात डिस्कस करूँगा जिससे आपको यहाँ पर फ़ायदा होगा। तो सबसे पहले बात करते हैं Dolat Investment की। चूँकि इसके आज की तारीख में क्वार्टर फर्स्ट के नतीजे आ रहे हैं तो डेफिनेटली आपको यहाँ पर चौकन्ना रहना चाहिए, क्योंकि ये आपको डेफिनेटली पैसा देने वाला है। चूँकि जैसा आप देख पा रहे हैं यहाँ ये एक चैनल में काम कर रहा है और ये चैनल में किस तरीके से काम कर रहा है ज़रा उसको आपको समझ लेना चाहिए। तो यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखिए यहाँ पर एक रेजिस्टेंस था जिसको देखिएगा यहाँ पर इसने निकाला और निकालने के बाद देखिए इसने एक ऊपर जाकर एक ऊपर रेजिस्टेंस अपना ढूंढा है इस जगह पर। लेकिन उसके बाद देखिएगा यहाँ पर जैसे ही रेजिस्टेंस के पास गया तो फिर से देखिएगा यहाँ गिरावट हुई और गिरावट के बाद आप इस चीज़ को देख सकते हैं कि दोबारा से लौट कर ये अपने सपोर्ट के पास आया, जो कि यहाँ पर पहले रेजिस्टेंस था। यानी कि रेजिस्टेंस बाद में देखिएगा एक सपोर्ट का काम करता है, जब हम एक रेजिस्टेंस को निकाल देता है कोई स्टॉक तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इसको एक सपोर्ट मिला और फर्दर इस चैनल के बॉटम से ये फिर से ऊपर की तरफ गया और इसने फिर से वही रेजिस्टेंस इसको देखने के लिए मिला उसी जगह पर जहाँ पर इसको पहले रेजिस्टेंस देखने के लिए मिला था, यानी कि यहाँ पर इसने इस रेजिस्टेंस को निकाला और उसके बाद आप देख सकते हैं कि ऊपर ये फर्दर अपने चैनल को फिर से टच करके यहाँ पे एक रेजिस्टेंस बनाता है और फिर नीचे जाता है और जाके सपोर्ट लेता है उसी जगह पर जहाँ पर देखिएगा इसने रेजिस्टेंस को निकाला है, यानी कि इस जगह पर आप देख सकते हैं सीधे उसी जगह पर इसको सपोर्ट मिला। यहाँ पर ये फिर से ऊपर गया और जहाँ पर इसने रेजिस्टेंस बनाया था चैनल पर फिर से उसको छुआ और फिर से देखिएगा नीचे चला गया, फिर से इसने वहीं पर सपोर्ट बनाया जहां पर इसको पहले ही सपोर्ट मिला हुआ था और वो भी बॉटम पर बिल्कुल चैनल के। आप देख सकते हैं फिर से इसने इसको रेजिस्टेंस को निकाला और उसके बाद फिर से देखिएगा इसने वहीं सपोर्ट लिया जिस रेजिस्टेंस को इसने निकाला है और फर्दर ये ऊपर की तरफ गया है। अब मुद्दा क्या है, मुद्दा ये है कि ये फिर से नीचे आने वाला है और यहाँ पर यानी कि तकरीबन यहाँ पर क्या आपका टारगेट होना चाहिए वो मैं आपको बता देता हूँ। तो बेसिकली आप यहाँ पर शॉर्ट करेंगे, यानी कि इसको आप बेचेंगे। आपको बेचना कहाँ पर है, देखिए आप इसको यहाँ पर बेचेंगे तकरीबन इस कैंडल के लो पर, यानी कि मैं आपको बता देता हूं कि ये जो कैंडल का लो है जो कि तकरीबन सिक्सटी, सिक्सटी पॉइंट फिफ्टी फाइव का है। तो देखिए जैसे ही इसको निकालेगा आपको यहाँ पर इसको शॉर्ट करना है, यानी कि सिक्सटी पॉइंट फिफ्टी फाइव पर आपको शॉर्ट कर देना है। जैसे ही इस लेवल को तोड़ेगा नीचे आपका टारगेट होगा तकरीबन 54 का।
आपके पास पूरे छः रुपये कमाने के लिए यहाँ पर हैं और आप यहाँ निकल सकते हैं। और फर्दर ये स्टॉक इसी चैनल में काम कर रहा है, यानी कि ये आपको लगातार Profit कमा कर देगा बार बार, और आप इस वीडियो को बार बार देख सकते हैं और समझ सकते हैं मैंने आपको क्या बताया है, यानी कि यहाँ पर सपोर्ट और रेजिस्टेंस किस तरीके से बन रहा है वो आप यहाँ पर समझ सकते हैं। तो यहाँ पर ये आने के बाद फर्दर ऊपर जाने की कोशिश करेगा और फिर से रेजिस्टेंस छू कर देखेगा, फिर से नीचे आएगा और यहाँ पर आप इसको फिर बाय कर सकते हैं। यानी कि आपको चैनल के बॉटम पर बाय करना है और इसको सेल करना है। जब जब ये अपने रेजिस्टेंस को जाके टच करेगा, वो किस तरीके से करेगा वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। चलते हैं Federal Bank पर। तो देखिए Federal Bank अपने आप में काफ़ी ज़्यादा पसंदीदा स्टॉक हो चुका है। जितने भी एक्सपर्ट हैं उसका कारण क्या है ज़रा आप समझ लीजिए। देखिए यहाँ पर एक काफ़ी समय से देखेगा ये एक साइडवेज मूवमेंट दिखा रहा है और यहाँ पर एक बड़ी तेज़ी की एक्सपेक्टेशन आप समझ सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर टारगेट क्या होगा, आपको खरीदना क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो फिलहाल इसमें जो टारगेट अभी आपको देखने के लिए मिलेगा वो तकरीबन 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 देखिएगा 68 का होगा, यानी कि आपको इस चीज़ को समझ लेना चाहिए कि यहाँ पर जो टारगेट होगा वो 68 का है और यहाँ पर आपको खरीदना कहाँ है। तो देखिए यहाँ पर ये जो कैंडल बनी है जिसका तकरीबन 58.60 के लगभग, यानी कि आपको तकरीबन 59 पर इसको खरीदना है और देखिएगा आपका टारगेट 68 का है। 68 के टारगेट का मतलब है कि आप तकरीबन सात रुपये यहाँ पर बना सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आप आर एस आई को समझेंगे तो तकरीबन ये 50 के आर एस आई को निकालता हुआ दिखाई पड़ेगा। इसका मतलब यह है कि इससे ऊपर निकलने की कोशिश करेगा और 50 से 60 के आर एस आई के बीच में आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक बड़ी तेजी दिखाता है और आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर तकरीबन सात रुपए की तेजी आने वाली है और आप यहाँ पर बाय करके मुनाफा बना सकते हैं। आपको 59 पे खरीदना है और 68 आपका यहाँ पर टारगेट होगा। तो अब आप दोनों स्टॉक को समझ चुके होंगे। Dolat Investment जो है ये स्टॉक अपने आप में एक चैनल में काम कर रहा है और आप यहाँ पर देख सकते हैं सपोर्ट और रेजिस्टेंस किस तरीके से काम कर रहा है और यहाँ पर आप दोनों ही स्टॉक में बढ़िया मुनाफा बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इसी के साथ मैं वीडियो वहीं पर खत्म करता हूँ। आपसे मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन उसे प्रेस कर दीजिए, आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो में कुछ भी इन्फॉर्मेटिव अच्छा लगा लाइक कर दीजिए और फ्रेंड का ग्रुप में शेयर करना मत भूलेगा। चलिए थैंक यू.